पुरातन काल में जब देवी देवताओं का असुरों से युद्ध हुआ करता था, तब सभी दिव्य अस्त्रों का प्रयोग किया करते थे। महाभारत में भी कई दिव्यास्त्रों का प्रयोग हुआ था। आज आपको उसी के बारे में कुछ जानकारी देंगे। दिव्यास्त्र अमोघ हुआ करते थे, उनका कोई काट नहीं होता था। अगर एक बार अनुसंधान कर दिया जाए तो उससे बच पाना बहुत ही मुश्किल होता है। पहला है आग्नेयास्त्र। इस अस्त्र को चलाने पर हर जगह अग्नि ही अग्नि बरसने लगती है और इसकी प्रचंड अग्नि को परिस्थिति के अनुसार घटाया और बढ़ाया जा सकता है। यह अस्त्र लगभग सभी देवताओं के पास होता है, क्योंकि ये आसानी से सिद्ध हो जाया करता था। दूसरा है सूर्यास्त्र। इस अस्त्र के प्रयोग से असीमित उष्णा के साथ साथ अंधा कर देने वाली रोशनी का प्रकाश होता है। जिसके ऊपर इसको चलाया जाए उसका बच पाना मुश्किल होता है। तीसरा है वज्रास्त्र। यह अस्त्र मुख्य रूप से इंद्र के पास होता है। इस वज्र को दधीची मुनि की हड्डियों से बनाया गया था। दधीची मुनि नारायण कवच का पाठ नित्य प्रति और निरंतर करते रहते थे, जिसके कारण उनके शरीर के साथ साथ उनकी समस्त हड्डियों में स्वयं भगवान नारायण की शक्ति का संचार हो गया था। इस वज्रास्त्र का प्रयोग वृत्तासुर को मारने के लिए ही बनाया गया था। इसका पूरा वृत्तांत श्रीमद् भागवत महापुराण में बताया गया है। इस अस्त्र से असीमित विद्युत तरंगें निकलती हैं, जो कि अनुसंधान करने पर सामने वाले की हृदय गति को रोक देता है। ये अस्त्र साक्षात नारायण का ही अंश माना जाता है। चौथा है इंद्रास्त्र। इस अस्त्र का प्रयोग भी देवराज इंद्र ही सबसे ज़्यादा करते थे। इस अस्त्र के प्रयोग से असंख्य बाण बरसने लगते थे। इससे कई अक्षौहिणी सेना को एक ही बार में नष्ट किया जा सकता है। पांचवा है रुद्रास्त्र। यह भगवान शिव का एक अद्भुत और विनाशकारी अस्त्र है। इस अस्त्र से भगवान रुद्र के ग्यारह अवतारों की शक्ति का संचय होता है। इसका आवाहन होते ही शत्रु के अंदर भय उत्पन्न होने लगता है। इस अस्त्र के प्रयोग से भयंकर प्रलयंकारी तूफान पैदा हो जाता है। इस तूफान की गति इतनी तेज होती है कि मानो सृष्टि में प्रलय होने वाली है। छठवां है नारायण अस्त्र। यह अस्त्र भगवान विष्णु का ही अस्त्र माना जाता है। यह अस्त्र अमोघ है। इसके अनुसंधान हो जाने पर सारी महाशक्तियों के अस्त्रों की शक्तियाँ एक साथ ही प्रकट होकर के और लक्ष्य का भेदन करती हैं। इसी कारण से इस अस्त्र को कोई भी काट नहीं सकता है। सातवां अस्त्र है वैष्णव अस्त्र। यह अस्त्र भी भगवान विष्णु का अमोघ अस्त्र माना जाता है और इसकी विशेषता यह है कि इसकी गति बहुत ही तीव्र होती है। जब तक सामने वाला कोई अस्त्र चलाएगा, तब तक वैष्णवास्त्र उसको पहले ही नष्ट कर देता है। यह अस्त्र पहले आकाश की ओर फिर शत्रु की ओर गतिमान हो जाता है। आठवां है ब्रह्मशिरा अस्त्र।
यह एक ऐसा अस्त्र है जिसको किसी भी वस्तु में छोड़ने पर वह वस्तु ही एक अस्त्र के रूप में प्रकट होकर के शत्रु का दमन कर देता है। जैसे यदि इस अस्त्र को किसी पहाड़ में छोड़ा जाए तो पहाड़ में जितने भी पत्थर होंगे सब अस्त्र बनकर के शत्रु के ऊपर ही टूट पड़ेंगे। आठवां है वसावी अस्त्र। यह अस्त्र भी भगवान इंद्र का ही माना जाता है। इस अस्त्र की विशेषता है कि यदि इसको किसी के ऊपर चला दिया जाए तो स्वयं नारायण भी कुछ नहीं कर सकते हैं। इसी अस्त्र का प्रयोग कर्ण ने अर्जुन के ऊपर चलाने के लिए बचा रखा था, परंतु भगवान श्री कृष्ण की कृपा से यह अस्त्र कर्ण को घटोत्कच के ऊपर चलाना पड़ा था। नौवां है ब्रह्मांड अस्त्र। यह अस्त्र सबसे ज़्यादा विध्वंसक माना जाता है। यह अस्त्र मुख्य रूप से ब्रह्मा जी का माना जाता है। यह अस्त्र ब्रह्मास्त्र अस्त्र का परिष्कृत रूप है। यह अस्त्र अपनी सुरक्षा बचाव के लिए प्रयोग में लिया जाता है। इस अस्त्र की शक्ति अन्य अस्त्रों की शक्ति को पीछे हटा सकती है। इसके प्रयोग से संपूर्ण सृष्टि में तांडव होने लगता है, सागर उबलने लगते हैं और ग्रह नक्षत्र सभी नष्ट होने लग जाते हैं। दसवां है पाशुपतास्त्र। यह एक ऐसा अस्त्र है जो आँखों के निर्देश मात्र से छोड़ा जा सकता है। यहाँ तक कि यदि मन में इसका एक बार भी उच्चारण किया जाए तो यह एक्टिवेट हो जाता है। मूल रूप से यह अस्त्र भगवान शिव का माना जाता है। इस अस्त्र में भगवान शिव के साथ साथ नंदीश्वर की शक्ति का भी समन्वय होता है। इसके प्रयोग से होने वाले नुकसान को दोबारा कभी भी ठीक नहीं किया जा सकता है। तो ये थे कुछ महान अस्त्रों के नाम और उनके प्रभाव। आशा है यह जानकारी आपको महत्वपूर्ण लगी होगी। यदि हाँ तो कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। आगे भी हम इसी प्रकार की और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर के आते रहेंगे। जय माता रानी की।